Thala Ajith Tamil industry के one of the handsome and talented एक्टरों में से एक है। इनकी फ़िल्में कभी भी आती हैं तो पहले दिन इतनी तगड़ी और ज़बरदस्त ओपनिंग कर जाती हैं, मानो हर किसी फ़िल्म की बस की बात नहीं है। इनकी लास्ट फ़िल्म थी वैली में, जो कि हिंदी में अच्छा खासा कलेक्शन नहीं कर पाई, लेकिन साउथ इंडस्ट्री में तो ताबड़तोड़ कमाई कर गई। अब थाला अजीत की आने वाली है काफ़ी और बड़ी बड़ी फ़िल्में। ये फ़िल्में कौन सी होने वाली है उन सब की बात करेंगे इसी वीडियो में। तो शुरू करने से पहले आपको करना होगा एक छोटा सा काम, वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। तैयार कर दो प्रेस। थाला अजीत की फ़र्स्ट फ़िल्म होने वाली है AK61, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फ़िल्म होने वाली है, जिस फ़िल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं एच विनोदी, जिन्होंने हाल फ़िलहाल में आई वैली में को भी किया था, जिसके लीड रोल में आपको थाला अजीत और मंजू वॉरियर दिखाई देने वाली है। और इस फ़िल्म के हाल फ़िलहाल में कुछ पोस्टर लीक किए गए हैं, जिनको देखकर आप भी समझ सकते हो कि जबरदस्त, क्या डैशिंग, क्या मास हीरो लग रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी कि पोस्टर पर तो हर कोई दीवाना ही हो गया है। और आपको बता दें इस फ़िल्म की जो शूटिंग है वो लगभग पूरी तरीके से कंप्लीट होने जा रही है, क्योंकि इस फ़िल्म की जो रिलीज डेट है वो अनाउंस कर दी गई है, जो कि इसी साल की होने वाली है। जिस फ़िल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं बोनी कपूर, यानी कि जी स्टूडियो के बैनर तले इस फ़िल्म को बनाया जा रहा है, जिसे दिवाली 2022 में ही रिलीज किया जाना है, यानी कि इसी साल की दिवाली पर यह फ़िल्म आ रही है, जो कि पैन इंडिया लेवल पर रिलीज की जाएगी, यानी कि हिंदी, तमिल, तेलुगु, यानी कि तीन भाषाओं में ये फ़िल्म आ रही है दिवाली पर दोस्तों। नेक्स्ट फ़िल्म होने वाली है AK62, जो कि एक एक्शन ड्रामा फ़िल्म होने वाली है, जिस फ़िल्म को डायरेक्ट करें विघ्नेश सिवान, जिसके लीड रोल में आपको Ajith Kumar साथ में नयनतारा नजर आने वाले हैं। जिस फ़िल्म में म्यूजिक देने वाले अनिरुद्ध, जिन्होंने हाल फ़िलहाल में आई बीस्ट, थालापति बीस्ट की में भी दिया था, क्या जबरदस्त म्यूजिक था। और आपको बता दें इस फ़िल्म की जो शूटिंग है वो 2022 के एंड में स्टार्ट होगी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फ़िल्म को जो प्रोड्यूस कर रहे हैं मिस्टर सुबन करण कर रहे हैं, यानी कि लाइका प्रोडक्शन के बैनर तले इस फ़िल्म को बनाया जा रहा है, जिस फ़िल्म को रिलीज किया जाना है दो हज़ार तेईस की मिड में, यानी कि दो हज़ार तेईस के समर में ये फ़िल्म आपको देखने को मिलने वाली है, जो कि पैन इंडिया लेवल पर ही रिलीज की जाएगी दोस्तों। नेक्स्ट फ़िल्म होने वाली है Ajith Kumar की डायरेक्टर शिवा के साथ एक अनटाइटल एक्शन ड्रामा फ़िल्म, जिस फ़िल्म को डायरेक्ट करने वाले हैं शिवा ही। और आपको बता दें इससे पहले यार शिवा अनाते फ़िल्म बना ही चुके हैं रजनीकांत सर की, जो कितनी ज़्यादा धमाकेदार और ब्लॉकबस्टर रह चुकी है, आप तो जानते हो। और आपको बता दूं यार Ajith Kumar के साथ फिल्म बनाने से पहले शिवा को एक फिल्म बनानी है सूर्या के साथ, जो कि एक अनटाइटल ही मूवी है। Then उसके बाद इस फिल्म पर जो काम है वो पूरी तरीके से कंप्लीट चालू कर दिया जाएगा, क्योंकि इसकी स्क्रिप्ट सारी फाइनल हो चुकी है और कास्ट भी फाइनल हो चुकी है, जिसके लीड रोल में आपको अजीत ही नजर आने वाले हैं। जिस फ़िल्म को प्रोड्यूस जो कर रहे हैं वो सन पिक्चर वाले ही कर रहे हैं, यानी कि सन पिक्चर के बैनर तले इस फ़िल्म को बनाया जा रहा है, जिसे रिलीज किया जाना है 2023 के एंड में दोस्तों। अजीत की नेक्स्ट फ़िल्म होने वाली है mankatha 2, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फ़िल्म होने वाली है, जिस फ़िल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं वेंकटा प्रभु। और वेंकटा प्रभु ने हाल फ़िलहाल में इसका अनाउंसमेंट भी कर दिया है, जो कि सिक्वल होने वाला है 2011 में आई मैन कथा का ही। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फ़िल्म के लीड रोल में आपको थाला अजीत और थालापति विजय, यानी कि कॉम्बो पैक, जो कि ब्लॉकबस्टर कॉम्बो पैक देखने को मिलने वाला है, यानी कि तमिल इंडस्ट्री के दो बड़े सुपरस्टार एक साथ आएंगे तो पूरी तबाही मचाने को है तैयार। और इस फिल्म का जो अनाउंसमेंट है वो काफी पहले किया गया था, लेकिन इस फिल्म के लिए ना दोनों की डेट होना काफी ज्यादा जरूरी है। जी हाँ दोस्तों, हाल फिलहाल में थालापति विजय लगे हैं अपनी फिल्म 66 की शूटिंग में, उसके बाद उन्हें 67 भी बनानी है, देन उसके बाद इस फिल्म पर काम स्टार्ट किया जाएगा, क्योंकि अजीत भी AK61 और साथ में AK62 में लगे हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी कि दोनों की शूट बिल्कुल ही एक टाइम पे खत्म होगी। तो इस फिल्म को जो प्लान किया गया है वो 2024 के लिए किया है और जो कि तमिल इंडस्ट्री की आने वाली सबसे बड़ी फिल्मों में से एक होगी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता इस फिल्म को जो प्रोड्यूस करने वाले हैं वो बोनी कपूर ही करेंगे। जी स्टूडियो के बैनर तले इस फिल्म को बनाया जाएगा, जिसे पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाएगा। और ये कॉम्बो देखने के लिए मैं काफी ज्यादा बेताब हूँ, आप है या नहीं कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों। अजीत की नेक्स्ट फिल्म होने वाली है एक अनटाइटल एक्शन ड्रामा फिल्म, जिस फिल्म को डायरेक्ट करी है सुधा कोंगरा। और सुधा कोंगरा को तो आप जानते हो, सोरारू पुत्रारू जैसी धमाकेदार फिल्म वो दे ही चुकी है सूर्या की। इसके लीड रोल में आपको नजर आएंगे थाला अजीत। लेकिन इस फिल्म के लिए आपको काफी लंबा चौड़ा वेट करना होगा, क्योंकि आपको बता दूं सुधा कोंगरा जो कि सोरारू पुत्रु बना ही चुकी है और उसका हिंदी रीमेक बना रही है बॉलीवुड इंडस्ट्री में, जिसमें अक्षय कुमार आपको नजर आने वाले। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद उन्हें होम्बले फिल्म के साथ भी एक फिल्म बनानी है जो उनकी अनाउंस भी हो चुकी है, तो उसके बाद इस फिल्म पर काम किया जाएगा। तो आप समझ सकते हो 2024 में आने वाली है होम्बले फिल्म्स की फिल्म, उसके बाद इस फिल्म पर काम किया जाएगा। यानी कि रिलीज डेट काफी लंबी हो चुकी है, यानी कि ये फिल्म 2024 के एंड तक ही देखने को मिल पाएगी। लेकिन सुधा कोंगरा की हर एक फिल्म सोशल मुद्दे पर आधारित होती है और एक्शन भी काफी ज्यादा लाजवाब होता है। वैसे इनकी फिल्मों का तो भाई मुझे इस फिल्म का काफी ज्यादा इंतजार है, तो ये फिल्म 2025 या 24 तक ही देखने को मिल पाए। अजीत की नेक्स्ट फिल्म होने वाली है Billa 3, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे विष्णु वर्धनी। और आपको तो पता है इसका पहला पार्ट जो कि 2007 में आया था, दूसरा पार्ट 2011 में, और दोनों के दोनों सुपर डुपर हिट रहे थे। और उसके बाद ही इसके पार्ट का जो अनाउंसमेंट है वो नहीं हो पाया था। लेकिन हाल फिलहाल के अंदर जो विष्णुवर्धन है इस फिल्म के जो डायरेक्टर है, उन्होंने इसका जो अनाउंसमेंट है वो कर दिया। उन्होंने कहा है कि इस फिल्म का जो काम है अभी स्क्रिप्टिंग स्टेज पे है, जिसकी ऑफिशियली अनाउंसमेंट 2023 में की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, 2023 में। और इसकी दोनों फिल्में यार काफी ज्यादा जबरदस्त है, जिसमें से आपको बिल्ला 2 तो यार गोल्ड माइन के यूट्यूब चैनल पर भी देखने को मिल जाएगी, जो कितनी धमाकेदार है। जी हाँ दोस्तों, तो इस फिल्म को जो रिलीज किया जाएगा वो मैं नहीं कह सकता, लेकिन जैसे इसकी ऑफिशियली अनाउंसमेंट 2023 में होगी तो इसकी रिलीज डेट भी आ ही जाएगी, जो हम आपको अपडेट दे ही देंगे अपनी कम्युनिटी पोस्ट में दोस्तों। तो यही थी अजीत की आने वाली फिल्म है। इनमें से कौन सी फिल्म का आपको इंतजार कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।